यस सरकार, नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार। सर जिनके भी सीए इंटरमीडिएट के एग्जाम्स अभी मई 24 में है बच्चों, आपके लिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। ये वीडियो विल कवर सर सारे अमेंडमेंट जो नए एप्लीकेबल हुए मई 24 एग्जाम्स के लिए, उन सबका एक समरी वीडियो। अच्छा, आपने ऑलरेडी पूरा फास्ट ट्रैक बैच यूट्यूब पे देख लिया होगा, सारे अमेंडमेंट हमने ऑलरेडी उसमें कवर किए थे। आपने फुल कोर्स बैच भी लिया है तो भी उसमें सारे अमेंडमेंट कवर किए, नए अमेंडमेंट नहीं है, पर जो अमेंडमेंट्स हुए हैं उन सबका एक समरी रिवीजन वीडियो में अपलोड कर रहा हूं, सो that आप कम समय में सारे अमेंडमेंट रिवाइज कर पाए, क्योंकि सर इस बार अमेंडमेंट जितने भी थे वो सब एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड सर लगभग मुझे ऐसा लगता है कि सर इंटरमीडिएट में जीएसटी 50 मार्क का आता है, उसमें से भी 10 से 15 मार्क के क्वेश्चन सर कुछ ना कुछ क्वेश्चन में अमेंडमेंट आएंगे ही आएंगे मिनिमम बच्चा, क्लियर। इसलिए this lecture will be very important for your exams. तो मुझे लगा कि सर ये अमेंडमेंट भी आपको उसका भी एक फास्ट ट्रैक तरीके से एक रिवीजन में आपको अमेंडमेंट और आपने ऑलरेडी पढ़ ली है सर, पर फिर भी अमेंडमेंट स्पेसिफिक रिवीजन वीडियो में आपके लिए दे रहा हूं, सो that आपके लिए सारे अमेंडमेंट कम समय में और पूरे इफेक्टिवली आपके लिए कवर हो जाए। एंड सर एग्जाम से पहले अगर आपने इस वीडियो को देख लिया सर तो माहौल जबरदस्त शानदार बनने वाला है, क्योंकि एग्जाम से पहले आपकी 2 दिन की छुट्टी भी बेटा, तो इस वीडियो को आप 2 बार जरूर देख लीजिएगा बेटा, माहौल बन जाएगा गारंटी के साथ। सर आइए बच्चों, अच्छा सबसे पहली बात यहाँ पे मैंने एक, एक मास्टर समरी बनाई है of all amendments in indirect tax laws applicable for May 24 exams intermediate के लिए बच्चा। सर सेम ऐसा लेक्चर मैंने CAFinal के लिए भी अपलोड किया था बेटा, अब ये किसके लिए, सीए इंटरमीडिएट के लिए बेटा। अच्छा सबसे पहली बात, यहाँ पे जो मैं पीडीएफ यूज कर रहा हूं, ये अपना जो जीएसटी का रिबूट समरी बुक है बेटा, उसके सर उन सारे टॉपिक को मैंने बाहर निकाल के इसमें समरी बना दी है जो अमेंडमेंट के थे बेटा। जिन जिन प्रोविजन में अमेंडमेंट हुआ है वो सब मैंने यहाँ पे एक साथ वापस से कंपाइल कर दी, तो आपके लिए एक 10 पेज का सर पूरा अमेंडमेंट का समरी आपके लिए नोट्स रेडी है। ये आप अपनी वेबसाइट ymconcept.com इसके फ्री रिसोर्सेज में जाके सीए इंटरमीडिएट में से डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ फाइल बेटा, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा बच्चों। एंड सर जिनके भी एग्जाम्स मई 24 में है, ये वो वीडियो, ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि अपने जितने भी दोस्त लोग हैं उन सब तक पहुंचा देना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा बच्चों, ये अमेंडमेंट जितने भी मैं पढ़ाने वाला हूं ये आप सबको समझ में आएंगे, क्लियर। भले आपने लेक्चर मेरे से पढ़े हो नहीं पढ़े हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। This is beneficial for every student who is appearing for these exams. And sir, sir ध्यान देना, एग्जाम में जब आप अपीयर करेंगे, ये वीडियो अगर आपने देखा, अमेंडमेंट वापस आपने रिवाइज कर लिए, तो सर 100% माहौल बन जाएगा। सर एग्जाम में क्वेश्चन देखते ही आपको मेरी याद आएगी। एंड सर बस दुआ ही बहुत है हमारे लिए सर। आइए बच्चों सर हम देखते हैं क्या अमेंडमेंट्स का रिवीजन वीडियो बेटा आपके लिए। Sir amendment in chapter number 2 Levy and supply. Sir सबसे पहली बात, जो सेक्शन नंबर 5 सबसेक्शन 1 है आईजीएसटी एक्ट वाला, दिल थाम के सुनना, पूरा कंसंट्रेशन यहाँ होना चाहिए, क्योंकि केवल और केवल अमेंडमेंट की बात करूंगा और ये अमेंडमेंट का भी रिवीजन वीडियो है बेटा। ओके, पूरा ध्यान इधर, मजा आ जाएगा सर। सरकार section number 5 subsection 1 of the IGST act, sir levy of GST बेटा, sir charging section, section number 5 subsection 1 of the IGST act, जिसमें लिखा है क्या कि IGST will be levied on inter state supply of goods और सर्विस और बोथ बेटा। उसका एक प्रोवाइजो है, उस प्रोवाइजो में लिखा हुआ था क्या, इंपोर्ट ऑफ गुड्स पर कस्टम लगता है और कस्टम के साथ में आईजीएसटी भी लगता है बेटा, ठीक है। वहां पे एक अमेंडमेंट हुआ कि स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स, सर जैसे ऑनलाइन मनी गेमिंग बेटा, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम में ऑनलाइन मनी गेमिंग हमने पढ़ा हुआ बेटा कि ऑनलाइन मनी गेमिंग अगर आपने खेला है तो जितना पैसा आपने online money gaming, online money gaming खेलने के लिए जितना पैसा आपने लगाया है उस पर जीएसटी लगेगा, 28% जीएसटी लगेगा। अब सर यहाँ पे बोला क्या, अगर वो वेबसाइट आउट ऑफ इंडिया की थी, जैसे जंगली रमी पर आओ ना महाराज, और महाराज पहुंच गए जंग-, जंगली रमी खेलने के लिए, और मान लो वो वेबसाइट आउट ऑफ इंडिया की थी बेटा, तो स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स गुड्स की डेफिनेशन में आते हैं बेटा। तो आउट ऑफ इंडिया की वेबसाइट से अगर आपने इस तरह के ऑनलाइन मनी गेमिंग खेले तो एक तरह से टेक्निकली बात करें तो वो इंपोर्ट ऑफ गुड्स हो गया बच्चा, पर एक्चुअली कोई गुड्स इंपोर्ट नहीं हुआ है, इसलिए उस पर कस्टम नहीं लगता है। क्लियर? पर for the purpose of GST sir जितना आपने ऑनलाइन मनी गेमिंग खेलने के लिए जितना पैसा दिया है उस पर आईजीएसटी जरूर लगेगा। क्लियर? और यहां बोल दिया क्या, ऑनलाइन मनी गेमिंग का वेबसाइट अगर आउट ऑफ इंडिया का था, देखो इंडिया का था तो, तो टैक्स लगना ही लगना है, आउट ऑफ इंडिया का वेबसाइट था तो भी टैक्स लगेगा और उसको इंपोर्ट ऑफ गुड्स मानते हैं, वहां पे कस्टम नहीं लगेगा पर आईजीएसटी जरूर लगेगा बच्चा। हाँ है ना भाई, क्लियर? तो सर याद देखिए ये ग्रीन वर्ड्स में लिखा मैंने अमेंडमेंट वाला पोर्शन बेटा। Further under GST online money gaming is treated as goods on import of which only IGST is levied but custom duty is not levied. Custom नहीं लगता क्योंकि एक्चुअली कोई गुड्स इंपोर्ट नहीं किया, वैसे कस्टम आपके सिलेबस में नहीं आता है पर जीएसटी तो है ना बेटा। तो import of specified external claim, uh, import of online money gaming बेटा, मतलब आउट ऑफ इंडिया की वेबसाइट से आपने गेम खेला तो आईजीएसटी लगेगा। अच्छा इंडिया की वेबसाइट से खेला तो, तो जीएसटी लगना ही लगना बेटा, ठीक है। चलिए सरकार आइए बच्चों, सर जैसा अभी हमने ऑनलाइन मनी गेमिंग के लिए बात करी सर, वैसे ही शेड्यूल 3 में अमेंडमेंट करके पहले गवर्नमेंट ने क्या किया था, केवल बेटिंग गैम्बलिंग लॉटरी पे जीएसटी लगाया हुआ था बेटा। अभी अमेंडमेंट किया और बोल दिया क्या, actionable claims is neither supply of goods nor supply of service, schedule 3। देखिए बेटा यहां मैंने टॉपिक का नाम लिखा बेटा, किस टॉपिक में अमेंडमेंट बच्चा, पहले लिखा चैप्टर, चैप्टर नंबर 2 में topic number section number 7 subsection 2 read with schedule number 3, schedule 3 following transactions are neither supply of goods nor supply of service, उसका पैरा नंबर 6 एक्शनेबल क्लेम का बेटा। तो एक्शनेबल क्लेम्स अगर आपने बेचे तो it is neither supply of goods nor supply of service पर other than specified actionable claim, मतलब स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम के सप्लाई पर जीएसटी लगेगा। क्लियर? अब स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम में क्या क्या आता है बच्चा, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम मींस Actionable claims involved in और बाय वे ऑफ बैटिंग, सट्टा खेल रहे हो बेटा, बैटिंग सरकार, casinos, gambling, horse racing, lottery और ऑनलाइन मनी गेमिंग। मतलब बैटिंग, कसिनो, कसिनो में जुआ खेलने गए भाई, सर आपने हॉर्स रेसिंग खेला बेटा, हाँ है ना भाई, सर सट्टा लगाया, सर आपने गैम्बलिंग जुआ खेला, सर लॉटरी खरीदी, ऑनलाइन मनी गेमिंग खेला, ये सब स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम के स्कोप में आते हैं और इन सब पे जीएसटी लगता है। और खास बात 28% इज द रेट ऑफ टैक्स। कितना मालिक? 28% जीएसटी लगता है बच्चा इस पे। इसलिए सर लिख दिया मैंने क्या, जुआ खेलोगे तो जीएसटी देना पड़ेगा। जितना बेट वैल्यू लगाया, 1 लाख का जुआ खेला तो 28,000 रुपए जीएसटी पे करना पड़ेगा बेटा आपको। क्लियर? आइए बच्चों, फिर क्या है sir? Time of supply. Sir amendment in chapter number 3, sir इसमें time of supply of goods section number 12 subsection 2 में सर यही स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम के लिए अमेंडमेंट दिया बेटा। सर जैसा हमने बताया स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम क्या है? गुड्स है। क्लियर? और आपको बताया क्या, गुड्स के लिए अगर आपने एडवांस पेमेंट किया तो जीएसटी नहीं लगता बेटा, हमने पढ़ा हुआ बेटा ये, पर उसका एक्सेप्शन है क्या, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम। सर सट्टा खेलोगे तो पहले पैसा देना पड़ता है फिर सट्टा खेलना पड़ता है, हाँ है ना सर। लॉटरी में क्या होता है, पहले पैसा दोगे तो लॉटरी टिकट मिलेगा बेटा आपको, समझे मेरी बात सर। कोई भी जुआ खेल रहे हो पहले पैसा देते हो फिर जुआ खेलते हो, तो सर वहां पे एडवांस पेमेंट किया है, भले वो गुड्स है फिर भी जीएसटी लगेगा बच्चों। तो सर नॉर्मली गुड्स के एडवांस रिसीव होने पर जीएसटी नहीं लगता, पर एक्सेप्शन क्या बना दिया बेटा, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम को, और बोल दिया क्या, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम में अगर आपने एडवांस पेमेंट भी किया तो जीएसटी लगेगा। क्लियर? डन। तो इसके केस में क्या हो जाएगा बेटा, time of supply, date of issue of invoice और receipt of payment, whichever is earlier is the time of supply. जो भी बुकी होता ना, बुकी वगैरह जुआ खिलाते बेटा, उनको जो आपने पैसा दिया है सर उस पर जीएसटी लगेगा। और टाइम ऑफ सप्लाई क्या होगा, date of issue of invoice by the supplier. Supplier मतलब जो गेम खिलवा रहा है बेटा आपको सर, वो वेबसाइट वाला, जंगली रमी वाला बेटा सर, उनको जो आपने पेमेंट दिया है सर, जिस दिन उनको पेमेंट रिसीव हुआ वो डेट या date of issue of invoice, whichever is earlier is the time of supply. कुल मिला के advance in respect of specified actionable claim पे भी जीएसटी लगेगा। क्लियर? बहुत इजी बेटा, कोई खास बात नहीं। आइए input tax credit chapter number 5 में क्या अमेंडमेंट था सर, उसमें केवल एक अमेंडमेंट था सरकार, block credit section number 17 subsection 5, block credit हमने पढ़ा था क्या कि no input tax credit is allowed in respect of वो सारी गुड्स और services which are covered in section number 17 subsection 5, उसमें क्लोज नंबर एफ ए नया ऐड हुआ था। क्लियर सर? आपने और हमने पढ़ा था बेटा क्या, कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी बेटा, CSR, as per companies act section number 135 of the companies act के अकॉर्डिंग कंपनीज को कुछ सोसाइटी के लिए कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी निभानी पड़ती है, उसके जो उन्होंने गुड्स या सर्विसेज खरीदी बेटा, उन पे जो जीएसटी पे किया उसका आईटीसी नहीं मिलेगा। क्लियर? तो गुड्स और सर्विसेज और both received by a taxable person which are used or intended to be used for activities relating to his obligations under corporate social responsibility। तो बोला क्या, जो भी सीएसआर एक्टिविटी के लिए जो भी गुड्स और सर्विसेज आपने परचेज किए जनता की सहायता के लिए, सर जनता के लिए सोसाइटी के भले के लिए बेटा, उन सब गुड्स और सर्विस का क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि वो सोसाइटी के भले में काम आ रहा है, आपके बिजनेस के लिए काम नहीं आ रहा बच्चा। भले इनकम टैक्स में खर्चा अलाउ होता हो, we don't care. Clear? Accounts में क्या ट्रीटमेंट करते हो हमें मतलब नहीं, क्रेडिट नहीं मिलेगा बेटा। सरकार आइए कंपोजिशन स्कीम चैप्टर नंबर सिक्स में क्या अमेंडमेंट रहा। अरे आ रहा ना मजा बेटा। सर ऐसे आपने अगर इस लेक्चर को ध्यान से सुन लिया, सारे अमेंडमेंट ऐसे कवर होंगे और एग्जाम्स के लिए this lecture will be very important, ध्यान रखना बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए बच्चा। सर टॉपिक कंपोजिशन स्कीम में हमने पढ़ा था बेटा क्या, सर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू सर्विसेज सप्लाई कर रहे हो जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता है, then you are not eligible for composition scheme. Sir पहले अगर आप गुड्स भी सप्लाई करते थे ऐसे किसी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता था, तो ऐसे लोग ऐसे लोगों को सर कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलती थी। पर अब अमेंडमेंट करके बोल दिया क्या, गुड्स वर्ड को काट दिया, मतलब अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स सप्लाई करते हो जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल भी होता हो तो भी you will be eligible for composition scheme, आपको मना नहीं करेंगे। पर अगर आप सर्विसेज सप्लाई करते हो किसी ऐसे किसी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता है, then you will not be eligible for composition scheme. तो गुड्स वर्ड को काटा, मतलब गुड्स के सप्लायर्स को एलिजिबल कर दिया, भले वो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू सप्लाई करते हो, टीसीएस एप्लीकेबल होता हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, they will be eligible for composition scheme. Clear sir? आइए बच्चों आरसी में क्या अमेंडमेंट हुआ वो भी देख लेते बच्चा। सबसे पहली बात ये सर, जैसा हमने पढ़ा था डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने जो भी सर्विस दी उस पर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगता है बेटा, हाँ है ना। ऐसे ही sir ministry of railways, Indian railways, जो भी ग्रीन वर्ड दिख रहे हैं वो अमेंडमेंट है बेटा आपने। सर ध्यान देना, ये भी जो अमेंडमेंट नोट्स है बेटा, ये भी आपको दस पैसे दिख रहे हैं, पर इसमें जो ग्रीन वर्ड्स है वही अमेंडमेंट है बेटा, और वो भी इस लेक्चर में आपने ध्यान सुन लिया, कारण सर मजा आ जाएगा सर, लिंकिंग हो जाएगी सारी बेटा। सरकार ministry of railways that is Indian railway ने कोई भी सर्विस दी है, पहली बात तो ये mega exemption list chapter number nine, उसमें भी अमेंडमेंट करके बोला क्या, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की सारी सर्विस टैक्सेबल बेटा। जैसे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने सर कोई एरिया किसी कंपनी को रेंट पे दे दिया बच्चा अपना माल स्टोर करने के लिए, ताकि वो रेलवे से इजीली ट्रांसपोर्ट कर पाए सर, तो एरिया जो रेंट पे दिया है जीएसटी लगेगा, और खास बात वहां पे कोई रिवर्स चार्ज नहीं है, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ही है। मतलब ministry of railways, Indian railway ने कोई भी सर्विस दी है टैक्स लगेगा, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा बच्चा।
क्लियर? हाँ देखो बच्चा, जस्ट एक बात ध्यान रखना कि अगर कोई सर्विस को अलग से एग्जाम किया है तो बात अलग है। जैसे रेलवेज में ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर किया है in a class other than first class और एसी कोच बेटा, तो वो एग्जाम्प्ट है, तो पहले भी एग्जाम था अभी भी एग्जाम्प्ट है बेटा। तो जो स्पेसिफिकली एग्जाम किया हुआ बेटा, जैसे सेकंड क्लास में ट्रैवल किया, नॉन एसी क्लास में ट्रैवल किया, तो पहले भी एग्जाम था अभी भी एग्जाम्प्ट है। पर उसके अलावा कोई भी सर्विस मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की है, इंडियन रेलवे की है, सब पे टैक्स लगेगा सर, और वो भी फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म नहीं लगेगा सर। जो गवर्नमेंट का पॉइंट था रिवर्स चार्ज का, उसमें से इसको भी हटा दिया बेटा, और यहां से यहां पे भी लिख दिया बेटा क्या कि इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर गवर्नमेंट रेंट पे देती है और रेसिपिएंट अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो रिवर्स चार्ज लगता है, रेसिपिएंट टैक्स पे करता है। पर अगर वही प्रॉपर्टी सर रेंट पे दी किसने, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने, सर इंडियन रेलवेज ने अगर रेंट पे दी है, भले रेसिपिएंट जीएसटी में रजिस्टर्ड हो, वी डोंट केयर, वहां फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और रेलवेज खुद टैक्स पे करेगा अंडर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म बेटा। क्लियर? डन। आई होप सारे अमेंडमेंट्स आपके रिवाइज हो रहे अच्छे से बच्चा। आइए बच्चों सेक्शन नंबर 9 सबसेक्शन 5 ईसीओ में जो अमेंडमेंट था सर, हमने पढ़ा था क्या कि अगर आप transport of passengers by radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle और एनी अदर मोटर व्हीकल से सर्विस देते हो और वो सर सर्विस जो प्रोवाइड करी है उसकी बुकिंग कहां से हुई है, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू बुक हुई है, जैसे ओला उबर, तो वहां पे Ola Uber will be liable to pay GST to the government directly. Sir ECO will be treated as if ECO is the supplier of service बच्चा, हाँ है ना भाई। तो वहां पे सारे मोटर व्हीकल कवर थे सर, पर अभी हटा दिया किसको, ओमनी बस को। और ओमनी बस के लिए अलग से प्रोविजन लिख दिया बेटा क्या कि ओमनी बस मतलब जिसे मोर देन 6 पैसेंजर बैठ सकते हैं बेटा, एक्सक्लूडिंग ड्राइवर बेटा, एक्सक्लूडिंग ड्राइवर मतलब ड्राइवर को छोड़ के 7 लोग बेटा, मतलब एक तरह से 7 पर्सन की कैपेसिटी वाला व्हीकल है बेटा, प्लस ड्राइवर अलग से, मतलब एक तरह से 8 कैपेसिटी वाला पर्सन है बेटा, 8 पर्सन की कैपेसिटी वाला व्हीकल है, तो उसको बोलते हैं ओमनी बस। और ओमनी बस के थ्रू आपने ट्रांसपोर्ट पैसेंजर किया और उसकी बुकिंग हुई है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू, तो ऐसे केस में 9.5 लगेगा। पर अगर सर्विस प्रोवाइडर खुद एक कंपनी बेटा, खुद एक कंपनी बेटा, भले वो प्राइवेट लिमिटेड हो, पब्लिक लिमिटेड हो, कोई भी कंपनी हो जो कंपनी एक्ट में डिफाइंड है बेटा, तो ऐसे केस में वहां पर कंपनी खुद बड़ी है बेटा, वो खुद टैक्स पे कर सकती है, तो वहां पे गवर्नमेंट ने 9.5 हटा दिया है। बाकी कोई भी पर्सन जैसे इंडिविजुअल, पार्टनरशिप फर्म, कोई भी अगर सर ओमनी बस के थ्रू भी ट्रांसपोर्ट पैसेंजर की सर्विस दे रहा है through electronic commerce operator, 9.5 लगेगा बेटा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, जनरल पॉइंट से पहले ओमनी बस को हटाया और ओमनी बस के लिए अलग से पॉइंट लिख दिया, क्या बोल दिया बेटा, transport of passenger by an omnibus के केस में 9.5 लगेगा, except where the services, where the person supplying such service through ECO is a company. मतलब अगर आप transport passenger by omnibus कर रहे हो और आप खुद एक कंपनी हो तो ऐसे केस में नाइन फाइव नहीं लगेगा। बाकी अगर सर्विस सप्लायर कंपनी नहीं है तो वहां पे नाइन फाइव लगेगा और वहां पे ईसीओ टैक्स पे करेगा बेटा। हाँ है ना भाई, डन। आइए बच्चों, ये था chapter number seven reverse charge mechanism वाला बेटा। आइए sir chapter number eight place of supply. Sir इसमें अमेंडमेंट जो हुआ था, वैसे प्लेस ऑफ सप्लाई पूरा चैप्टर आपके सिलेबस में नया आया NewScheme में, मैंने पूरा ही चैप्टर आपको यूट्यूब पे पूरा पढ़ाया बेटा, फुल कोर्स वाला ही सर। पर इसमें जो अमेंडमेंट वाला पोर्शन है वो क्या होता है, अट्रैक्टिव होता है एग्जाम्स के लिए बच्चा, तो वो मैं अलग से यहाँ दिख रहा हूं। सर यहाँ लिखा था क्या, गुड्स के केस में टाइम प्लेस ऑफ सप्लाई बेटा, सेक्शन नंबर टेन सब सेक्शन वन, उसमें क्लोज नंबर सी ए नया ऐड हुआ था कि अगर मैंने कोई गुड्स बेचा है बेटा, किसको, अनरजिस्टर्ड पर्सन को बेटा, मैंने अगर गुड्स बेचा है अनरजिस्टर्ड पर्सन को, कस्टमर रजिस्टर्ड नहीं है, तो ऐसे केस में सर अगर कस्टमर जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है, उसको मैंने गुड्स बेचा है तो भी कोई बात नहीं, रेसिपिएंट का लोकेशन ही प्लेस ऑफ सप्लाई होगा अगर उसका एड्रेस ऑन रिकॉर्ड है तो। मतलब मैं जो गुड्स बेच रहा हूं, मेरा जो कस्टमर है वो अनरजिस्टर्ड है, पर जब मैं बिल इशू कर रहा हूं मैंने उसका एड्रेस ले रखा है और उसका एड्रेस मैंने बिल पे लिखा है, तो रेसिपिएंट का लोकेशन ही प्लेस ऑफ सप्लाई होगा। पर अगर कस्टमर अनरजिस्टर्ड है बेटा, जैसे आप लोगों ने भी दुकान से कोई गुड्स खरीदा, कोई पेन खरीदा, कोई स्टेशनरी खरीदी, कोई सर हजार रुपए का कोई भी गुड्स खरीदा बेटा, हजार इज जस्ट एन एग्जाम्पल, तो सप्लायर ने बिल लिखा और आपने अपना एड्रेस नहीं दिया, तो अगर सप्लायर के पास आपका एड्रेस ऑन रिकॉर्ड नहीं है तो, तो सप्लायर का लोकेशन ही प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगा। पर अगर सप्लायर के पास आपका एड्रेस उसके रिकॉर्ड में है, मतलब बिल पे आपका एड्रेस लिखा है, तो सर रेसिपिएंट का location is the place of supply. और हां, यहां पे खास बात यहां बोल दिया क्या, अगर कस्टमर का पूरा एड्रेस नहीं है पर उसका केवल स्टेट का नाम भी है बेटा, जो मेरा कस्टमर है वो अनरजिस्टर्ड है, पर वो किस स्टेट से बेटा, मान लो वो स्टेट है कौन सा, मध्य प्रदेश बेटा, मान लो सप्लायर मैं हूं मुंबई महाराष्ट्र से बच्चा, क्लियर, आप मेरी दुकान पे आए, आपने मेरे से कोई गुड्स खरीदा और मैंने आपका केवल स्टेट मध्य प्रदेश लिख दिया आपका एड्रेस में, तो भी मान लेंगे कि आपका एड्रेस ऑन रिकॉर्ड है और Madhya Pradesh will be the place of supply, recipient का location will be the place of supply. पर अगर वो भी नहीं लिखा तो, तो फिर सप्लायर खुद महाराष्ट्र जहां पे उसकी दुकान है, खुद का लोकेशन क्या हो जाएगा बच्चे, प्लेस ऑफ सप्लाई। ये था आपका section number ten sub section one clause number C A जो नया ऐड हुआ था इस बार बच्चा। अब section number twelve sub section number eight services के लिए, कौन सी service, transport of goods including mail और कुरियर सर्विस बच्चा। सर ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स आप कर रहे हो, मैं मान लो एक ट्रांसपोर्टर बच्चा, आपने मेरे को गुड्स दिया कि साहब गुड्स मध्य प्रदेश से गुजरात भेज दो, तो ऐसे केस में मैंने जो ट्रांसपोर्ट चार्ज लिया होगा, फ्रेट लिया होगा, उसके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा, तो बोल दिया क्या, अगर रेसिपिएंट जिसने फ्रेट पे किया है वो अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो उसका लोकेशन ही क्या हो जाएगा बच्चा, प्लेस ऑफ सप्लाई। और अगर रेसिपिएंट जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है, मतलब बी टू सी सप्लाई है बेटा, तो जहां से गुड्स को उठाया है, the place where the goods are handed over to the transporter for their transportation is the place of supply. Clear, done. बस इतना ही है बेटा। पहले कुछ और भी हुआ करता था, उसको काट दिया बेटा। पहले अगर गुड्स को आउट ऑफ इंडिया ले जा रहे हो बच्चा, मध्य प्रदेश से दुबई ले जा रहे हो बच्चा, तो इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई कुछ और हुआ करता था। क्या हुआ करता था उसे मतलब ही नहीं, नहीं है, वो याद भी नहीं करना बेटा आपको, तो सिंपली देखना है क्या सर, अगर ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स किया है तो रेसिपिएंट अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो उसका location is the place of supply, और रेसिपिएंट अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है तो सर जहां से गुड्स पिक किया है बेटा, जहां से गुड्स उठाया है, the place where such goods are handed over to the transporter for their transportation is the place of supply. बात खत्म बच्चा, क्लियर। ये वाला कट गया तो आपको ध्यान देना भी नहीं बच्चा। ओके मालिक, चलिए आइए मेगा एग्जाम्पशन लिस्ट में क्या अमेंडमेंट हुए चैप्टर नाइन में वो भी देख लेते बच्चा। सरकार मान लो sir satellite launching services, sir satellite launching services पे जीएसटी पहले भी एग्जाम था, अभी भी एग्जाम है बेटा। पर पहले satellite launching services Indian Space Research Organisation ISRO या अंतरिक्ष कॉर्पोरेशन लिमिटेड या न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने सर्विस दी होती थी तो ही एग्जेम्प्ट हुआ करता था। अभी तो न्यू स्टार्टअप्स को प्रमोट करने के लिए कोई भी पर्सन अगर सैटेलाइट लॉन्चिंग सर्विस दे रहा है तो it will be exempt from GST बेटा। क्लियर, डन। कोई खास बात नहीं थी पर ठीक था। Sir point number one, government related service का मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूं। Ministry of railways, Indian railways को जैसे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की सारी सर्विस पे टैक्स लगता है, वैसे ही मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की सारी सर्विस पे टैक्स लग जाता है। हाँ, अलग से कोई सर्विस एग्जाम करिए तो बात अलग है। जैसे नॉन एसी क्लास में ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर किया है, सेकंड क्लास में ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर किया तो जीएसटी एग्जेम्प्ट है बेटा, रेलवे के थ्रू बेटा। सेम वे पोस्ट में भी हमने पढ़ा हुआ बेटा, जैसे सर ऑर्डिनरी पोस्ट, हाँ है ना भाई, बुक पोस्ट याद आया बच्चा, उस पर अलग से जीएसटी एग्जेम्प्ट क्या है, अलग बात है बेटा, ठीक है। Same way sir ministry of railways और इंडियन रेलवे ने कोई भी सर्विस दी वो क्या है, टैक्सेबल है, वो भी फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में, बस अलग से जो एग्जेम्पशन दे रखा है, जैसे नॉन एसी क्लास में ट्रांसपोर्ट पैसेंजर किया या सेकंड क्लास में ट्रांसपोर्ट पैसेंजर किया तो जीएसटी सर एग्जेम्प्टिव अलग से दिया, एक अलग बात है बेटा। अदरवाइज मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की सारी सर्विस पे टैक्स लगेगा और वो भी फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा बेटा। क्लियर, डन। आओ मालिक, अगला एग्जेम्पशन, अगला जो अमेंडमेंट था वो एक नया पॉइंट ऐड किया कि आपने अगर सर्विसेज दी गवर्नमेंटल अथॉरिटी को बेटा, किसको दी बेटा सर्विस, गवर्नमेंटल अथॉरिटी को बेटा। क्लियर, कौन सर्विस दी बेटा आपने, by way of water supply, public health, sanitation conservancy, solid waste management और स्लम इंप्रूवमेंट। तो ये पांच काम आपने किए किसके लिए, गवर्नमेंटल अथॉरिटी के लिए बेटा। तो जो फीस आपने चार्ज करी उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। आई रिपीट, पांच काम कौन से बेटा, water supply, public health, sir sanitation conservancy, solid waste management, साफ सफाई के काम बेटा, क्लियर, एंड स्लम इंप्रूवमेंट का काम अगर आपने किया है, जो भी फीस चार्ज किया किससे, गवर्नमेंटल एजेंसी से, गवर्नमेंटल अथॉरिटी से बेटा, उस पर जीएसटी एग्जेम्प्ट है बेटा। क्लियर, चलिए सर फिर चैप्टर नंबर टेन रजिस्ट्रेशन वाले चैप्टर में क्या अमेंडमेंट था बेटा? सरकार ध्यान देना बच्चा। सर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स सप्लाई करते हो, क्या सप्लाई करते हो बेटा? गुड्स। किसके थ्रू बेटा? ईसीओ के थ्रू बेटा, जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता है तो वहां पे गुड्स के सप्लायर को पहले कंपलसरी रजिस्ट्रेशन था, कोई थ्रेशोल्ड लिमिट का बेनिफिट नहीं मिलता था। भले ही आपके स्टेट में दस लाख का बेनिफिट मिलता हो, बीस लाख का मिलता हो, और केवल इंट्रा स्टेट सप्लाई करते हो गुड्स का, तो सर चालीस लाख का आपको बेनिफिट मिलता था। सर वो कोई बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स सप्लाई करते हो जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता है। ऐसा पहले था, अभी अमेंडमेंट कर दिया बच्चा, और क्या बोल दिया कि अगर आप गुड्स के सप्लायर हो, देखो बेटा सर्विस के सप्लायर अगर आप हो, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू सर्विस दे रहे हो, तो भी वहां पे आपको थ्रेशोल्ड लिमिट का बेनिफिट मिलता था, पहले भी मिलता था, अभी भी मिलता है बेटा सर्विसेज के केस में बेटा, पर अब गुड्स के केस में भी अलाउ कर दिया है और बोल दिया क्या, अगर आप गुड्स के सप्लायर हो, विद इन द स्टेट सप्लाई करते हो, intra state supply through electronic commerce operator, जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल भी होता हो, कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा। सर आपको थ्रेशोल्ड लिमिट का बेनिफिट मिलेगा गुड्स के सप्लायर को। सर अगर आप वो उन चार स्टेट में हो, तमन्ना, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा बेटा, क्लियर, इन चार स्टेट में आपको दस लाख का बेनिफिट मिलेगा बच्चा, बाकी सब स्टेट में बीस लाख का बेनिफिट मिलेगा। और कुछ स्टेट में तमन्ना औसम टीपी है ना, वहां पे सर उन स्टेट में बीस लाख का बेनिफिट, बाकी सारे स्टेट में फोर्टी लाख का बेनिफिट, बेनिफिट मिलता है विद इन द स्टेट सप्लाई करते तो बेटा। मतलब नॉर्मल जो थ्रेशोल्ड लिमिट का बेनिफिट है वो मिलेगा, कंपलसरी रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है, भले आप गुड्स सप्लाई करते हो थ्रू इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पर कुछ कंडीशन से बेटा। कंडीशन क्या है? फर्स्ट, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में, कब बेटा? प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में as well as in current financial year आपका टर्नओवर ट्वेंटी लाख रुपए क्रॉस नहीं होना चाहिए। उन स्टेट में दस लाख और कुछ जगह पे चालीस लाख का बेनिफिट है तो चालीस लाख का बेटा, मतलब जो थ्रेशोल्ड लिमिट का बेनिफिट है वहां तक आप गुड्स सप्लाई करिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है। उससे ऊपर गए तो ऑब्वियसली रजिस्ट्रेशन तो कराना पड़ेगा ना यार, क्लियर। प्लस ये फॉलोइंग कंडीशंस और है बेटा, क्या क्या? Such person shall not make any interstate supply बेटा, आप ईसीओ के थ्रू सप्लाई करो पर इंटरस्टेट सप्लाई किया तो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है बेटा। फिर such person shall not take shall not make supply of goods through ECO in more than one state or union territory। आप एक ही स्टेट में लोकेटेड होने चाहिए, मोर देन वन स्टेट या यूनियन टेरिटरी से आप ईसीओ के थ्रू सप्लाई नहीं कर सकते बेटा। फिर such person shall be required to have a PAN, permanent account number होना चाहिए बेटा आपके पास। प्लस पता है क्या होता है बेटा, ये पैन नंबर के बेस पे वो supplier of goods GST portal पे जाएगा और एक यूनिक एनरोलमेंट नंबर इश्यू कराएगा, और unique enrolment number PAN number based होगा बेटा, क्लियर। और यूनिक एनरोलमेंट नंबर जो होगा वो ईसीओ को देगा, और बिना यूनिक एनरोलमेंट नंबर के ईसीओ कभी भी उसको सप्लाई करना अलाउ नहीं करेगा बेटा अपने प्लेटफॉर्म से। बच्चों पढ़ो, Such person shall before making any supply of goods through ECO declare on the common portal their PAN number, उनका address of their place of business and the state or union territory in which such person seek to make such supply. मतलब उसका एड्रेस क्या है बेटा प्लेस ऑफ बिजनेस का, उसका पैन नंबर क्या है और कौन से स्टेट में वो सप्लाई करना चाह रहा है बच्चा। क्लियर? और ये पैन नंबर बेस्ड वेरिफिकेशन होगा और ये गवर्नमेंट क्या करेगा, कॉमन पोर्टल पे आप अप्लाई करेंगे, उसको डिपार्टमेंट क्या करेगा, वैलिडेट करेगा बेटा, चेक करेगा बेटा। क्लियर? वैलिडेशन होने के बाद आप सक्सेसफुल वैलिडेशन होने के बाद आपको क्या मिलेगा बेटा, एनरोलमेंट नंबर मिल जाएगा बच्चा। क्लियर? पढ़ना बेटा point number 5, such person have been granted enrollment number on the common portal upon successful validation of PAN declared as per clause number 4 बेटा। सर पैन नंबर डालेंगे, इनकम टैक्स वेबसाइट से आपका डेटा वेरीफाई होगा, वेरीफाई हुआ आपको एनरोलमेंट नंबर मिल जाएगा बच्चा। ठीक है, बिना एनरोलमेंट नंबर के ये आपको ये एग्जेम्पशन अलाउ नहीं करेंगे बेटा। फिर <clears throat> such person shall not be granted more than one enrollment number in a state or union territory बेटा। सर ध्यान देना बेटा, एक ही एनरोलमेंट नंबर मिलेगा बच्चा, क्योंकि मोर देन वन नंबर दे दिए और ईसीओ को ध्यान नहीं रहा कि आपका टर्नओवर मोर देन 20 लाख रुपए हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी ना बच्चा यार। इसलिए गवर्नमेंट कंट्रोलिंग कैसे करेगा, एक नंबर होगा तो ही कंट्रोलिंग कर पाएगा कि आपका टर्नओवर क्रॉस हुआ कि नहीं हुआ, क्योंकि टर्नओवर क्रॉस होते ही रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा बेटा, वरना रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं बच्चा। फिर no supply of goods shall be made by such ECO through ECO unless such person have been granted an enrollment number on the common portal बेटा। जैसे हमने पढ़ा एनरोलमेंट नंबर मिलेगा तो ही सप्लाई कर पाओगे, वरना ईसीओ के थ्रू सप्लाई नहीं कर पाओगे। And last, sorry last where such person are subsequently granted registration number बेटा, अगर आपको सबसीक्वेंटली रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया, क्लियर, तो the enrolment number shall be cease to be valid from the effective date of registration बेटा। मतलब जो आपका इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन था बेटा, आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया ना बेटा, आप टैक्स पे करना है आपको तो बेटा नॉर्मल एसएससी बन गया बेटा, तो आपका एनरोलमेंट नंबर क्या हो जाएगा, विड्रॉ हो जाएगा, वो इनवैलिड हो जाएगा बच्चा। जिस दिन से आपका रजिस्ट्रेशन हो गया उस दिन से नॉर्मल टैक्स पे करना। जब तक आप एनरोलमेंट नंबर के थ्रू थे, आप रजिस्टर्ड नहीं थे, टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। और खास बात वहां पे टीसीएस भी नहीं लगता बच्चा। हम आगे पढ़ेंगे ईसीओ में बेटा। आइए बच्चों, सर अब सर प्रोसीजर ऑफ रजिस्ट्रेशन में बेटा, सर हमने पढ़ा था एक रूल नंबर 8 सब रूल नंबर 4 है, जहां पे आपको आधार ऑथेंटिकेशन कराना पड़ता है बेटा। पर आपको और हमको पता है क्या, अगर कोई पर्सन रिस्की पाया गया, विस्की नहीं बोला, रिस्की, रिस्की सर, अगर कोई पर्सन रिस्की पाया गया कि sir if on the basis of risk evaluation and data analysis ये पता पड़ा कि इस पर्सन ने पास्ट में कुछ गड़बड़ करी हुई बेटा, if any person is identified on the common portal on the basis of risk parameter and data analysis बच्चा, तो ऐसे केस में गुजरात के केस में एप्लीकेबल था कि आपको उस असेसी को जब रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेगा उसको फिजिकली डिपार्टमेंट जाना पड़ेगा, डिपार्टमेंट के फैसिलिटेशन सेंटर बेटा, फैसिलिटेशन सेंटर कहां बेटा, डिपार्टमेंट का ऑफिस खुद है बेटा अभी।
उसको फिजिकली डिपार्टमेंट जाना पड़ेगा, बायोमेट्रिक के थ्रू आधार ऑथेंटिकेशन कराना पड़ेगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट बताने पड़ेंगे डिपार्टमेंट को, तब जाके आपकी एप्लीकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन फॉरवर्ड होगी प्रॉपर ऑफिसर को बच्चा। हाँ है ना बेटा? अब ये गुजरात में एप्लीकेबल था और ये अभी पुडुचेरी में भी एप्लीकेबल कर दिया है। तो धीरे धीरे सर पूरे देश में अप्लाई करेंगे, पर अभी गुजरात और पुडुचेरी में एप्लीकेबल है बेटा। पहले गुजरात में एप्लीकेबल था, हमने पढ़ा हुआ बेटा ऑलरेडी, पुडुचेरी में भी एप्लीकेबल कर दिया बेटा इसको। क्लियर? डन। आइए बच्चों, physical verification of the place of business, rule number 25 को रिप्लेस किया मेरे मालिक। Rule number 25 physical verification of the place of business को रिप्लेस किया। क्या बोलता है बेटा, ध्यान देना। अरे मजा आ रहा है ना बेटा, क्लियर? और हाँ, कोई पॉइंट अगर आपको लगे कि आपको डिटेल में पढ़ने की जरूरत है तो इस लेक्चर को पॉज करिएगा, क्लियर, उस पॉइंट को वापस रिवाइज करिएगा, अच्छे से समझेगा और फिर आगे बढ़िएगा बेटा। आइए sir, physical verification of business premises in certain cases, rule number 25 बेटा। सर या बोला है क्या, अगर कोई असेसी सर रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करता है, उसको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल गया है, तो after grant of registration certificate sir proper officer को लगता है कि अगर उस प्लेस ऑफ बिजनेस का जिसने इसने रजिस्ट्रेशन लिया है उसका फिजिकल वेरिफिकेशन करना है तो वो फिजिकल वेरिफिकेशन कर सकता है, वो आपके प्रीमाइसेस पे आ सकते हैं, आप उनको मना नहीं कर सकते बेटा। Clear? After physical verification 15 working day के अंदर अंदर उनको फिजिकल वेरिफिकेशन की report along with the photograph वगैरह जो उन्होंने लिए प्लेस ऑफ बिजनेस के, वो अपलोड करने पड़ेंगे ऑन द कॉमन पोर्टल। कौन अपलोड करेगा? प्रॉपर ऑफिसर बच्चा। ये तो होगी बात किसकी, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलने के बाद आपने फिजिकल वेरिफिकेशन किया है। अब बात कर रहा हूं क्या, <clears throat> बिफोर ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन बेटा, ध्यान देना बेटा। सर सारे असेसी के प्लेस ऑफ बिजनेस को ये फिजिकली वेरीफाई नहीं करते before grant of registration certificate, ये उन्हीं का फिजिकल, उन्हीं के प्लेस ऑफ बिजनेस का फिजिकल वेरिफिकेशन करते हैं, असेसी का फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं रहे सर। प्लेस ऑफ बिजनेस का फिजिकल वेरिफिकेशन उन्हीं सर असेसी के लिए करा जाता है जिन्होंने या तो आधार ऑथेंटिकेशन के लिए ऑप्ट नहीं किया, या आधार के लिए ऑप्ट किया पर उनका आधार ऑथेंटिकेशन फेल हो गया, या फिर ये लोग, ये रिस्की लोग बेटा, गुजरात और पुडुचेरी वाले बेटा। क्लियर सर? जिनको फिजिकल, जिनको फिजिकली डिपार्टमेंट बुलाया था बेटा वो लोग, या फिर सर जहां पे प्रॉपर ऑफिसर को लगता है कि यहाँ पे रजिस्ट्रेशन देने से पहले फिजिकल वेरिफिकेशन करना जरूरी है वरना सर रजिस्ट्रेशन गड़बड़ हो जाएगा बच्चा, तो ऐसे केस में वो पहले फिजिकल प्लेस ऑफ बिजनेस का प्लेस ऑफ बिजनेस का फिजिकल वेरिफिकेशन करेंगे और उसके बाद ही सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपको इश्यू करेंगे। तो ऐसे केस में जो ऑफिसर फिजिकल वेरिफिकेशन करने गया है सर, उसको बोला क्या, तुमको फिजिकल वेरिफिकेशन की report including the photograph upload करने पड़ेंगे ऑन द कॉमन पोर्टल बेटा। पर कितने टाइम में बेटा? यहां पता है before grant of registration certificate है बेटा। यहां पे जिस दिन असेसी ने अप्लाई किया रजिस्ट्रेशन के सर, उसके 30 दिन के अंदर अंदर डिपार्टमेंट को या तो सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन देना पड़ता है या असेसी को नोटिस इश्यू करना पड़ता है बेटा। तो सर ऑफिसर को बोल दिया क्या, तुम एटलीस्ट 5 डेज पहले ये 30 दिन एक्सपायर से बोल रहे हैं ना बेटा, उसके एटलीस्ट 5 डेज पहले तक अपनी फिजिकल वेरिफिकेशन की रिपोर्ट इंक्लूडिंग फोटोग्राफ अपलोड कर देना, सो दैट ऑफिसर जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इश्यू करने वाला है वो या तो सर्टिफिकेट दे देगा या नोटिस इश्यू कर देगा within this time limit of 30 days बच्चा, है ना। तो ये 30 दिन एक्सपायर होने से एटलीस्ट 5 दिन पहले आप अपना फिजिकल वेरिफिकेशन का रिपोर्ट इंक्लूडिंग फोटोग्राफ अपलोड कर देना बच्चा, है ना भाई। ये प्रॉपर ऑफिसर के लिए इंस्ट्रक्शन दिया इस रूल नंबर 25 के थ्रू बेटा। भारत माता की जय। आइए बच्चों, रूल नंबर 10 ए, सर असेसी जब रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करता है तब उसको बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश करनी पड़ती है बेटा। पर अगर किसी असेसी के पास बैंक अकाउंट डिटेल नहीं है तो ऐसे केस में उसको फैसिलिटी दे रखा है। फैसिलिटी क्या दे रखा है बच्चा कि वो चाहे तो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलने के बाद विद इन 30 डेज वो अपना बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश कर दे, या फिर before furnishing form number GSTR 1 या using the invoice furnishing facility whichever is earlier. मतलब मान लो आपका पास बैंक अकाउंट डिटेल नहीं है, आपको रजिस्ट्रेशन दे दिया बेटा, तो बिफोर फर्निशिंग जीएसटीआर 1, मतलब जब तक आप बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश नहीं करोगे तब तक आपका जीएसटीआर 1 हम आपको फाइल नहीं करने देंगे बेटा। सेकंड थिंग, जिस दिन आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इशू किया वहां से 30 डेज और बिफोर फर्निशिंग जीएसटीआर 1 और using the invoice furnishing facility whichever is earlier आपको बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश करनी पड़ेगी। पर ध्यान देना बच्चों, आगे हमने पढ़ा हुआ है बेटा कि अगर आपने ये बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश नहीं करी विद इन दिस टाइम लिमिट तो आपका रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। क्लियर? डिपार्टमेंट क्या करेगा, ये रहा सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन में, इसको लिंक करके पढ़ा रहा बेटा मैं। सर अगर आपने ये विद इन 30 डेज आपने बैंक अकाउंट डिटेल अगर फर्निश नहीं करी, अगर विद इन 30 डेज या बिफोर फर्निशिंग जीएसटीआर 1 या using the invoice furnishing facility whichever is earlier, rule number 10 A में जो टाइम लिमिट दिया बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश करने का, उस टाइम लिमिट में अगर आपने बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश नहीं करी तो ऐसे केस में your registration liable to be cancelled. तो डिपार्टमेंट एक बार क्या करेगा, आपका डिपार्टमेंट रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर देगा। वो क्या करेगा, सिस्टम बेस्ड, उन्होंने सिस्टम के अंदर ही ऐसा कंट्रोलिंग कर रखा बेटा, कॉमन पोर्टल पे बेटा ऑटोमेटिक सिस्टम बेस्ड वो चेक कर लेगा कि आपने बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश करी कि नहीं करी। नहीं करी होगी तो आपको सर आपका रजिस्ट्रेशन क्या कर देंगे, वो सस्पेंड कर देंगे और आपको एक ईमेल भेज देंगे, कम्युनिकेशन कर देंगे कि आपका इन कारणों से हमने रजिस्ट्रेशन क्या कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है। सर आप जल्दी से रिप्लाई करिए नहीं तो रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब आपने अगर सर रजिस्ट्रेशन सस्पेंड होने के बाद क्या कर दिया है, बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश कर दी बेटा आपने, ये दे रखा बेटा, आपने क्या किया बेटा, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपका अभी क्या हुआ, सस्पेंड हुआ, कैंसिल नहीं हुआ बेटा। बिफोर कैंसिलेशन सस्पेंशन हो गया, पर कैंसिलेशन होने से पहले ही आपने बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश कर दी तो आपका सस्पेंशन जो था वो विड्रॉ हो जाएगा और आपका रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगा, रिवाइव हो जाएगा बच्चा। क्लियर? डन। आइए बच्चों, अब आपका रजिस्ट्रेशन एक बार क्या हो गया, कैंसिल।
अगर किसी असेसी का रजिस्ट्रेशन क्या हो गया बच्चे, कैंसिल हो गया, अब वो बोलता है क्या साहब प्लीज रजिस्ट्रेशन का जो कैंसिलेशन का आपका ऑर्डर उसको विड्रॉ कर दो ना साहब, उसको रिवोक कर दो ना साहब। तो सर अगर असेसी अप्लाई करता है revocation of cancellation of registration के लिए बेटा, तो पहले उसको टाइम कम दिया था बेटा, अभी सर डिपार्टमेंट ने असेसी को टाइम 90 दिन का दे दिया बेटा, 90 डेज का बेटा। जिस दिन से उसको ऑर्डर सर्व हुआ है ऑफ कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, उसके 90 डेज के अंदर वो रिवोकेशन ऑफ कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर सकता है। पर अगर लेट हो गया असेसी 90 डेज में भी वो एप्लीकेशन नहीं दे पाया तो कोई चिंता वाली बात नहीं है sir, for a further period not exceeding 180 days का टाइम दे सकता है कौन, जॉइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर। सर अगर उसके पास रीजनेबल रीजन था तो बेटा, मतलब डिपार्टमेंट ने रजिस्ट्रेशन आपका एक बार क्या कर दिया बेटा, कैंसिल। अब आपको लगता है क्या साहब दुनिया बर्बाद हो जाएगी बेटा मेरी, तो सर ऐसे केस में आपने रिवोकेशन ऑफ कैंसिलेशन के लिए अप्लाई किया तो you can apply for revocation of cancellation within 90 days. 90 दिन के अंदर आप रिवोकेशन ऑफ कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। पर अगर लेट हो गए और अगर आपके पास सफिशिएंट रीजन था, कोई सर रीजनेबल ग्राउंड था, और आप ज्वाइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर को रिक्वेस्ट करते हो कि साहब मैं इन कारणों से लेट हो गया था, आप मेरे को प्लीज फर्दर टाइम और अलाउ करिए, तो ज्वाइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर आपको फर्दर 180 डेज का टाइम और दे देगा sir for application for revocation of cancellation. मतलब आपके पास टाइम कितना हो गया बच्चा, 90 डेज प्लस 180 डेज का टाइम हो गया for application for revocation of cancellation of registration बेटा। क्लियर, डन। आइए बच्चों चैप्टर नंबर 11 टीडीएस और टीसीएस में जो अमेंडमेंट थे वही बात कर लेते हैं। आई होप मजा आ रहा है बेटा आपको। क्लियर? ये कम समय में आपने जो मैक्सिमम अमेंडमेंट आप कवर कर रहे हो, this will be very much useful for your exams बच्चा। सर ध्यान देना, ये अमेंडमेंट में से आप मान के चलिए बहुत सारे पॉइंट एचडीज एग्जाम में आने वाले हैं, सो दिल थाम के सुनिएगा, और अगर आपको टाइम मिले तो दो बार इस वीडियो को देख लेना बेटा सर, और अपने सारे दोस्तों को भी बता देना कि माहौल बनने वाला है इस वीडियो को देख के गए तो बेटा। आइए sir ECO sir sorry TDS and TCS बच्चा, उसमें टीडीएस में कोई अमेंडमेंट नहीं बेटा, टीसीएस वाले टॉपिक में दो तीन छोटे छोटे अमेंडमेंट थे। सबसे पहली बात सर, अगर आप टीसीएस का रिटर्न जीएसटीआर 8 जो होता है बेटा उसको लेट फाइल करते हो तो लेट फाइलिंग फी के साथ फाइल कर देना बेटा, पर 3 साल निकल गए बेटा और अब तक आपने जीएसटीआर 8 फाइल नहीं किया तो अब जीएसटीआर 8 आपको फाइल करने नहीं देंगे, except where the government allows the same बेटा। हाँ है ना भाई, कोई खास बात नहीं बेटा। अच्छा सेम पॉइंट आगे जीएसटीआर 1 के लिए भी आएगा, सेम पॉइंट जीएसटीआर 3 के लिए भी बेटा, सेम पॉइंट जीएसटीआर 9 जो एनुअल रिटर्न है उसके लिए भी बेटा, ठीक है। तो सर आगे पॉइंट है, मैं यही बताता था बेटा, जीएसटीआर 1, जीएसटीआर 3 बी, जीएसटीआर 9 या जीएसटीआर 8 अगर आप फाइल करने में लेट हो गए तो लेट फाइल कर सकते हो बच्चा, पर 3 साल हो गए फ्रॉम द ड्यू डेट, अब आपको फाइल नहीं करने देंगे सर, ब्लॉक कर देंगे आपका वो रिटर्न। पर सर अगर गवर्नमेंट अलाउ करती है तो बात अलग है बच्चा, अगर रीजनेबल रीजन उनको लगा और गवर्नमेंट अलाउ करती तो अलग बात है बच्चा। क्लियर, डन। अब आइए बच्चों, जैसा हमने अभी ऊपर पढ़ा बेटा कि अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू गुड्स सप्लाई करते हो, क्या सप्लाई करते हो बेटा, गुड्स, हाँ है ना भाई, तो भी आप कंपलसरी जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल नहीं हो जब तक कि आपका टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस नहीं करता बेटा, तब तक आप रजिस्ट्रेशन के लिए एग्जेम्प्ट हो, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। तो वहाँ ईसीओ को क्या स्पेशल बातें ध्यान रखनी बेटा कि सर सबसे पहली बात तो उसके पास एनरोलमेंट नंबर होना चाहिए बच्चा, तो ही वो उसके थ्रू सप्लाई अलाउ करेगा। सेकंड, वो जो सप्लायर है वो इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर पाए। थर्ड सर यहाँ पे इस केस में सिंस सप्लायर रजिस्टर्ड ही नहीं है, जीएसटी लगता ही नहीं बेटा उसकी सप्लाई पे, तो टीसीएस कलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। एंड फोर्थ, जब ईसीओ अपना जीएसटीआर 8 फाइल करेगा, क्या फाइल करेगा बेटा अपना जीएसटीआर 8 फाइल करेगा। जीएसटीआर 8 क्या होता है बेटा, जितना भी सप्लाई हुआ है थ्रू ईसीओ उन सबका ट्रांजेक्शन का डिटेल उसके अंदर फाइल करना पड़ता है। तो जब ईसीओ अपना जीएसटीआर 8 फाइल करेगा उसमें सर वो सारे ट्रांजेक्शन जो अनरजिस्टर्ड पर्सन ने सप्लाई किए, क्लियर, वो सारे ट्रांजेक्शन भी उसको डिक्लेयर करने पड़ेंगे, तभी तो गवर्नमेंट को रिपोर्टिंग मिलेगी बेटा कि इतना सप्लाई इसने किया है थ्रू ईसीओ, हाँ है ना। तो ये तो आपका टर्नओवर पता पड़ पाएगा गवर्नमेंट को बच्चों, ठीक है, डन सरकार। तो ऐसे केस में सर अगर आप अनरजिस्टर्ड हो तो क्या क्या बोला बेटा, एनरोलमेंट नंबर होगा तो ही वो सप्लाई अलाउ करेगा, इंटरस्टेट सप्लाई अलाउ नहीं करेगा और टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा। पर एट द सेम टाइम अगर आप जीएसटी में रजिस्टर्ड तो हो पर आपने कंपोजिशन स्कीम ली बेटा, क्या ली बेटा आपने, कंपोजिशन स्कीम बेटा। सर मान लो मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर हूं बेटा और आप ऐसे कोई पर्सन हो जिसने कंपोजिशन स्कीम ले रखी है, आप गुड सप्लाई करते हो, तो अभी अभी हमने कंपोजिशन स्कीम में भी पढ़ा बेटा कि अगर आप गुड सप्लाई करते हो थ्रू सच ईसीओ जहां पे टीसीएस एप्लीकेबल होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, आप कंपोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल हो, आप कंपोजिशन स्कीम ले रखी है आपने, कोई तकलीफ नहीं बेटा। अब ईसीओ को क्या क्या ध्यान रखना बेटा, सबसे पहली बात बच्चा कि सर इंटरस्टेट सप्लाई अलाउ नहीं करनी बेटा, क्योंकि कंपोजिशन स्कीम वाले सप्लायर इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर सकते बेटा, इसलिए ईसीओ को अपनी एप्लीकेशन पे, अपने एप्लीकेशन में, अपने प्लेटफॉर्म पे ऐसा कंट्रोलिंग करना पड़ेगा कि ये लोग इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर पाए। सेकंड सर टीसीएस कलेक्ट होगा क्योंकि कंपोजिशन स्कीम के केस में टैक्स लगता है ना बेटा 1% बेटा, तो इसलिए सर यहाँ पे जो ईसीओ है वो 1% टीसीएस कलेक्ट करेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और थर्ड, जब अपना जीएसटीआर 8 फाइल करेगा बेटा तब वो सारे ट्रांजेक्शन जो कंपोजिशन सप्लायर ने किए थ्रू ईसीओ वो सब भी डिक्लेयर करेगा बेटा, कोई खास बात नहीं, क्लियर। बस ऊपर जो एक पॉइंट एक्स्ट्रा था बेटा कि उसके पास एनरोलमेंट नंबर होना चाहिए बच्चा, सर वो यहाँ पे नहीं है कंपोजिशन वाले में, क्यों? क्योंकि कंपोजिशन स्कीम वाला तो वैसे भी जीएसटी में रजिस्टर्ड है ना यार, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा बेटा, ठीक है। और यहाँ पर टीसीएस कलेक्ट नहीं होता क्योंकि वो जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं था आदमी बेटा, ये आदमी जीएसटी में रजिस्टर्ड है, कंपोजिशन स्कीम में है बेटा, तो टीसीएस तो लगेगा ना बच्चा यहाँ पे, क्लियर। ये डिफरेंस था बेटा, हाँ है ना भाई। बाकी जीएसटीआर 8 में सारे ट्रांजेक्शन डिक्लेयर करना है वो तो है ही है बेटा, क्लियर। इंटरस्टेट सप्लाई अलाउ नहीं करना वो दोनों के लिए एप्लीकेबल है बच्चा, क्लियर, डन, ठीक है सर। अब एक बात और यहाँ पे लिखी बेटा, जिसको मैं पढ़ा रहा हूँ कहाँ पे, आगे सर्कुलर के थ्रू बेटा, ये रहा सर्कुलर, ठीक है। ये जो बात लिखी है आगे ये वाला पॉइंट इस सर्कुलर में कवर हो रहा है बच्चा। सर ध्यान देना बच्चा, सर जब भी मल्टीपल ई कॉमर्स ऑपरेटर होते हैं बच्चा, आजकल क्या हो गया बेटा, open network for digital commerce हो गया बच्चा। ई कॉमर्स बिजनेस बहुत बढ़ रहा है बेटा देश के अंदर। तो क्या हुआ, जब भी multiple e commerce operators involve होते हैं बेटा, जैसे मैं कस्टमर हूं बेटा, मैं पेटीएम की वेबसाइट पे गया बेटा, एप्लीकेशन बेटा। अब पेटीएम खुद गुड्स तो सप्लाई करता नहीं बेटा, पर आप देखना पेटीएम मॉल नाम का एक और एप्लीकेशन है बच्चा। मैं पेटीएम के थ्रू सर मेरे को कोई गुड्स खरीदना था, तो सर मैंने पेटीएम मॉल पे क्लिक किया, तो पेटीएम मॉल क्या कर दिया, वो अलग जगह मेरे को ले गया बेटा, ठीक है। अब सर पेटीएम मॉल पे आप सप्लायर हो बेटा, पेटीएम मॉल पे आप लिस्टेड हो बेटा, आप सप्लायर हो बेटा। <clears throat> तो सर आपका कनेक्टिविटी किससे, पेटीएम मॉल से बेटा। मेरा कनेक्टिविटी कनेक्टिविटी किससे, पेटीएम से बेटा। अब पेटीएम ने पेटीएम मॉल को लिंक किया हुआ बच्चा, तो यहाँ पे दो ईसीओ हो गए बेटा। कौन कौन, एक तो पेटीएम बायर साइड का ईसीओ, एक पेटीएम मॉल सप्लायर साइड का ईसीओ बच्चा। अब प्रोविजन आता है क्या कि सर हमने पढ़ा हुआ बेटा अच्छे से कि who is liable to collect TCS. आप मुझे बताओ बेटा, सर टीसीएस कौन कलेक्ट करता है बेटा, टीसीएस कब कलेक्ट होता है बच्चा, जब सप्लायर सप्लाई करता है गुड्स या सर्विस थ्रू सच ईसीओ, जहां पे कस्टमर जो पेमेंट करता है वो ईसीओ के अकाउंट में जाता है बेटा, और फिर ईसीओ जब अकाउंट सेटलमेंट करेगा किसका, सप्लायर का, तो जब ईसीओ सप्लायर को पैसे देगा बेटा, पेमेंट करेगा, तब उसमें से एक परसेंट टीसीएस काट लेगा बेटा। ये प्रोविजन बच्चा। तो आप मुझे बताओ sir, multiple e commerce operator वाला मॉडल अगर है तो सर सप्लायर को पेमेंट कौन करेगा यार, सप्लायर साइड वाला ईसीओ करेगा बेटा। तो सप्लायर साइड वाला ईसीओ जब पेमेंट करेगा किसको, सप्लायर को, तो वही टीसीएस कलेक्ट करेगा बच्चा। हाँ है ना भाई, क्योंकि अकाउंट सेटलमेंट कौन कर रहा है, सप्लायर साइड वाला ईसीओ। तो सप्लायर साइड वाला ईसीओ ही क्या है बेटा, वो ईसीओ है जिसको टीसीएस कलेक्ट करना है, एंड सारे प्रोविजंस ऑफ द टीसी, सारे provisions of the TCS will apply on the supplier side वाला ईसीओ, क्योंकि सप्लायर को अल्टीमेटली पेमेंट कौन कर रहा है, सप्लायर साइड वाला ईसीओ बेटा। क्लियर डन। अच्छा इसमें सेकंड सेकंड बात क्या बोली बच्चा, सर सप्लायर साइड वाला जो ईसीओ है वो खुद ही सप्लायर है बेटा। मतलब मैं कस्टमर, सर मैं गया कहां पे, पेटीएम पे बेटा। क्लियर, पेटीएम ने से मेरे को गुड्स खरीदना था बेटा, उसने मेरे को रीडायरेक्ट कर दिया कहां बेटा, सर पेटीएम मॉल पे बेटा। अब पेटीएम मॉल जो है वो खुद ही गुड्स सप्लाई कर रहा है बेटा, तो पेटीएम मॉल खुद सप्लायर है बेटा, खुद भले ईसीओ बेटा, पर अब ऐसे केस में एक तरह से पेटीएम सप्लाई, पेटीएम मॉल क्या हो गया, अपने आप में सप्लायर। इसका अकाउंट सेटलमेंट कौन करेगा, पेटीएम करेगा बेटा। तो यहां पे देखा जाए तो देखा जाए प्रैक्टिकली तो यहां पे तो एक ही ईसीओ है ना यार सर। तो जब ये बायर साइड वाला ईसीओ इस सप्लायर वाले ईसीओ को सर पेमेंट करेगा, तब ये बायर साइड वाला ईसीओ क्या कर देगा सर, एक परसेंट टीसीएस कलेक्ट कर लेगा, क्योंकि एक तरह से इसको ये भले ईसीओ हो सर ये भले ही ईसीओ है पर अल्टीमेटली है तो ये सप्लायर ना बेटा यार, क्लियर। तो सप्लायर का अल्टीमेटली पेमेंट कौन कर रहा है बेटा, ये वाला ईसीओ, तो ये टीसीएस कलेक्ट करेगा, सारे प्रोविजन ऑफ द टीसीएस इस, इस ईसीओ पे लगेंगे बच्चा, हाँ है ना भाई। मतलब एक तरह से यह माना जाएगा कि यहाँ पे एक ही ईसीओ है, कौन, ये बेटा, क्लियर, और कोई ईसीओ है ही नहीं बेटा। इसको माना जाएगा as if it is the normal supplier बेटा। तो जब सप्लायर ईसीओ के थ्रू सप्लाई करता है, क्लियर, बायर को बेटा, तो जब ईसीओ इसका अकाउंट सेटलमेंट करेगा, अकाउंट सेटलमेंट करेगा, तब वो वन परसेंट टीसीएस कलेक्ट कर लेगा बेटा, क्लियर माहौल। आइए बच्चों, sir payment of tax and interest में अमेंडमेंट देखा जाए तो अमेंडमेंट कोई नहीं है, एक सर्कुलर है बच्चा। सर सर्कुलर क्या बच्चा, हमने जैसे बात करी है कि मालिक अगर हमने बात करी है कि अगर आपने आईटीसी रॉन्गली अवेल किया पर उसको यूटिलाइज करने से पहले ही क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया, तो कोई इंटरेस्ट की बात नहीं आएगी बेटा। पर आपने रॉन्गली आईटीसी अवेल करके उसको यूटिलाइज कर लिया, मतलब गवर्नमेंट को टैक्स कम पे किया बेटा आपने, उस गलत आईटीसी के चक्कर में आपने गवर्नमेंट को टैक्स कम पे किया, गवर्नमेंट को टैक्स कम पे किया, तो सर आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा बाद में बेटा, जब गवर्नमेंट को टैक्स पे करोगे तब बेटा। तो सर यहां बोल दिया क्या बच्चों कि सपोज, अब केस क्या है, केस क्या है सुनना बच्चा ध्यान से। सपोज मेरे पास आईजीएसटी का आईटीसी था बच्चा, क्लियर, दस लाख का मैंने आईटीसी लिया आईजीएसटी का, जो गलत आईटीसी था, मुझे नहीं पता था गलत है बेटा ये, तो मैंने टेन लाख का आईजीएसटी का आईटीसी रॉन्गली अवेल कर लिया बेटा। Sir I have availed ITC of IGST of rupees ten lakh wrongly बेटा, क्लियर। चलिए मान लो मेरे पास पंद्रह लाख का सीजीएसटी का आईटीसी भी था और पंद्रह लाख का एसजीएसटी का आईटीसी भी था, और ये करेक्ट आईटीसी था बेटा, these are correct ITC, कोई तकलीफ नहीं बच्चा, हाँ है ना। तो देखा जाए तो मेरे पास टोटल आईटीसी कितना बचा, फोर्टी लाख रुपए बचा, दस लाख तो ये, फिफ्टीन फिफ्टीन ये, मतलब अल्टीमेटली मेरे पास फोर्टी लाख का आईटीसी बचे हैं टोटल। क्लियर मालिक? अब सर क्या हुआ सर, मान लो जनवरी महीने की बात चल रही बेटा, अब जनवरी महीने की लायबिलिटी थी कितनी बचा, जनवरी महीने की लायबिलिटी थी सपोज थर्टी लाख रुपए की बेटा, कितने की मालिक, थर्टी लाख की बेटा। अब आपको पता है क्या, चलो पच्चीस लाख की लायबिलिटी बेटा, एग्जांपल में चेंज करता हूं फिगर ताकि ध्यान रहेगा, कंफ्यूज नहीं होंगे बेटा। सर पच्चीस लाख की मेरी लायबिलिटी बच्चा, अब पच्चीस लाख की मेरी भली आईजीएसटी की लायबिलिटी हो, सी की हो, एस की हो, सब मिला के बेटा, सब मिला के पच्चीस लाख की लायबिलिटी है। आपको पता है क्या सर, सबसे पहले आईजीएसटी का आईटीसी यूटिलाइज करते हैं बेटा। अब मैंने आईजीएसटी का आईटीसी जो दस लाख रुपए था वो मैंने यूटिलाइज कर लिया, फिर सी और एस का जो आईटीसी था वो मैंने यूज किया बेटा। तो सर आप देखिए आउट ऑफ फोर्टी लाख का बैलेंस मेरे पास आईटीसी अकाउंट में बैलेंस कितना बच गया होगा बच्चा, सर पंद्रह लाख रुपए बच गया बच्चा।
हाँ ना भाई, क्लियर। अब सर क्वेश्चन आता है क्या, सबसे पहले मैंने यूटिलाइज क्या किया बेटा, आईजीएसटी का आईटीसी बेटा, और बाद में पता बोला कि यार ये आईटीसी तो रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी था बच्चा। तो डिपार्टमेंट क्या बोलता है, भाई साहब वो 10 लाख का आईटीसी आपने यूज कर लिया, आप इंटरेस्ट पे कर दो। मैंने बोला भाई साहब सोचो, अगर मेरे पास आईजीएसटी का आईटीसी मैंने रॉन्गली नहीं लिया होता तो मेरे पास वैसे भी 30 लाख का बैलेंस था, और मेरे पास 30 लाख का आईटीसी था, उसको मैं यूज करता इस 25 लाख की लायबिलिटी को पे करने के लिए। क्लियर? तो भी मेरे पास 5 लाख का बैलेंस बचता। वो तो आपने कानून ऐसा बना रखा है कि मैं पहले आईजीएसटी का आईटीसी यूज करूं और उसके बाद सी और एस का बैलेंस यूज करूं बच्चा, इसकी वजह से मेरा आईजीएसटी का आईटीसी मेरे को यूज करना पड़ा। क्लियर? तो सर ऐसे केस में गवर्नमेंट ने सर्कुलर इश्यू करके बोला कि मंगल बिल्कुल सही बोल रहा है, ऐसे केस में अगर आपका टोटल आईटीसी अकाउंट का बैलेंस 10 लाख रुपए से कम नहीं गया तो हम ये मानेंगे आपने वो रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी जो था 10 लाख का आईजीएसटी वाला वो आपने यूज नहीं किया। सर मतलब आईजीएसटी का आईटीसी आपने रॉन्गली यूज किया कि नहीं किया, उसको देखने के लिए सीजीएसटी, एसजीएसटी प्लस आईजीएसटी इन तीनों के आईटीसी को ऐड करके फिर देखना, अगर आईटीसी अकाउंट का बैलेंस 10 लाख से कम जाता है तो समझ जाना कि उतना अमाउंट आपने यूज कर लिया आईजीएसटी का, अदरवाइज आपको कोई इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं है। इस एग्जांपल में जैसे आपका 15 लाख का बैलेंस ऑलरेडी है बेटा, मतलब ये मानेंगे वो 10 लाख का ऑल्दो आईजीएसटी का आईटीसी आपने यूज कर लिया क्योंकि लो ने ऐसा लिखा था बेटा, तो ऐसे कैसे मानेंगे आपने रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी यूज नहीं करी बेटा। ओके, कोई इंटरेस्ट नहीं पे करना बेटा। Clear? Same way case number 2, क्या ये कैलकुलेशन करते वक्त जीएसटी कंपनसेशन सेस को भी कंसिडर करना? आंसर इज नो, क्योंकि जीएसटी कंपनसेशन सेस का क्रेडिट अगर आपने रॉन्गली अवेल, अगर आपका सेस का क्रेडिट है बेटा, तो कंपनसेशन सेस का क्रेडिट आपको तभी मिलेगा जब आपकी लायबिलिटी कंपनसेशन सेस की आती है बेटा। तो सर जैसे मैं मोटर व्हीकल बेचता बेटा, मोटर व्हीकल के परचेज में मैंने जीएसटी सेस पे किया, सेल पे भी जीएसटी सेस लगता है, तो सेस का क्रेडिट सेस में ही काम आता है, सेस का क्रेडिट सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी में काम नहीं आता बेटा। तो आपने आईजीएसटी का रॉन्गली आईटीसी यूटिलाइज किया कि नहीं किया, उसको कंसिडर करते वक्त कंपनसेशन सेस का जो आईटीसी का अकाउंट का बैलेंस है उसको कंसिडर नहीं करना है, क्योंकि that ITC can never be used to pay the IGST का लायबिलिटी बेटा। क्लियर? डन। सरकार आइए चैप्टर नंबर 13 टैक्स इनवॉइस वाले चैप्टर में क्या अमेंडमेंट हुआ, छोटा सा पॉइंट है सर, देखना ध्यान से। In case of supply of online money gaming बेटा, ध्यान देना बच्चा, या आप कोई भी सर्विस सप्लाई कर रहे हो थ्रू ईसीओ, सर्विसेज की बात करो बेटा मैं, या ईसीओ खुद कोई सर्विस दे रहा है बेटा, हाँ ना बेटा, किसको सर, जो कस्टमर अनरजिस्टर्ड है उसको बेटा, या फिर आप ओआईडीआर सर्विस दे रहे हो बेटा, ऑनलाइन इंफॉर्मेशन और डेटाबेस एक्सेस और रिट्रीवल सर्विसेज बच्चा। क्लियर? कौन कौन सर्विस बच्चे sir, if you are supplying the services, कौन सी, ऑनलाइन मनी गेमिंग सर्विस, या कोई भी टैक्सेबल सर्विस थ्रू ईसीओ, या ईसीओ ने खुद ने सर्विस दी है, या ओआईडीआर सर्विस दे रहे हो किसको, अनरजिस्टर्ड पर्सन को, तो ऐसे केस में कस्टमर अनरजिस्टर्ड है, we don't care irrespective of value of supply. आपको सर कस्टमर का किस स्टेट का वो कस्टमर है वो name of the state of the customer लिखना ही पड़ेगा। क्लियर? अदरवाइज सर बाकी दूसरे केस में अगर वैल्यू ऑफ सप्लाई पचास हजार क्रॉस करता है तो ही कस्टमर का नाम एड्रेस लिखना पड़ता है बेटा। क्लियर? अनरजिस्टर्ड केस है बेटा। यहाँ पे कंपलसरी बोल दिया क्या, अगर ओआईडीआर सर्विस दे रहे हो या ईसीओ के थ्रू कोई सर्विस सप्लाई कर रहे हो या ईसीओ खुद सर्विस दे रहा है या ऑनलाइन मनी गेमिंग वाला केस है तो वो स्टेट का नाम आपको लिखना पड़ेगा और वो जो स्टेट है कस्टमर का वही क्या मान लिया जाएगा, एड्रेस ऑन रिकॉर्ड मान लिया जाएगा रेसिपिएंट का, और रेसिपिएंट का location is the place of supply बेटा। हाँ ना भाई? यस। तो कुल मिला के इन केस में कस्टमर का किस स्टेट किससे आया है वो स्टेट का नाम लिखना कंपलसरी है वाइल प्रोवाइडिंग द सर्विसेज बेटा, वाइल इशूइंग द इनवॉइस बेटा, और उसी को एड्रेस ऑन रिकॉर्ड मान लेंगे बेटा। आइए बच्चों, सर ई इनवॉइस हमने पढ़ा था क्या, अगर बी टू बी सप्लाई किया है या एक्सपोर्ट किया है गुड्स या सर्विस का बच्चा, और अगर मेरा in any of the preceding financial year from 2017-18 onwards aggregate turnover अगर एक्सीडिंग सर फाइव करोड़ है तो मेरे को ई इनवॉइस के प्रोविजन अट्रैक्ट हो जाएंगे। पहले लिमिट थी दस करोड़ की, अब इसको रिड्यूस करके कितना कर दिया बेटा, फाइव करोड़ बेटा। हाँ है ना भाई? तो मेरा टर्नओवर अगर एक्सीडिंग फाइव करोड़ भी है in any of the preceding financial year from 2017-18 onwards तो मेरे लिए ई इनवॉइस के प्रोविजंस आर नाउ एप्लीकेबल बच्चा। ओके डन। फिर मान लो मेरे कस्टमर कौन है बेटा, टीडीएस डिडक्टर्स बेटा, ई इनवॉइस के प्रोविजन लगेंगे कि नहीं लगेंगे? लगेंगे बेटा। मतलब मान लो मैंने सर्विसेज दी या मैंने गुड सप्लाई किया किसको, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट को, एस्टेब्लिशमेंट को, गवर्नमेंटल एजेंसी को, सर मैंने लोकल अथॉरिटी को या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग वगैरह को मैंने गुड्स या सर्विस सप्लाई करी सर, जो जीएसटी में रजिस्टर्ड तो है but only for the purpose of deducting TDS, और किसी पर्पस के लिए रजिस्टर्ड नहीं है। तो ऐसे केस में अगर मेरा टर्नओवर एक्सीडिंग फाइव करोड़ था, क्लियर, तो इसको बी टू बी सप्लाई मानेंगे, क्योंकि अगर आप जीएसटी के लिए रजिस्टर्ड हो तो भी आप कहलाते हो क्या, रजिस्टर्ड पर्सन। आप रजिस्टर्ड पर्सन की डेफिनेशन में आते हो और ऐसे केस में सर ई इनवॉइस के प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे। आइए बच्चों, सर रिटर्न्स अंडर जीएसटी में क्या अमेंडमेंट थे वो भी देख लेते हैं बच्चा। सर ध्यान देना बच्चों, जैसा मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं बेटा, क्या तीन साल से ज्यादा हो गया बेटा आपने जीएसटीआर वन फाइल नहीं किया, थ्री बी फाइल नहीं किया, एट फाइल नहीं किया, नाइन फाइल नहीं किया, तो अब आप जीएसटीआर वन, थ्री बी, एट और नाइन फाइल नहीं कर पाएंगे except where the government allows the same बेटा। हम ऊपर ही पढ़ चुके बेटा ये पॉइंट। आइए बच्चों, सर अगला बार, कौन सा बार भाई, bar on filing GSTR one और using the invoice furnishing facility बेटा। सर यहां बोल दिया क्या मालिक, सुनना बात को ध्यान से। सर हमने ऑलरेडी पढ़ा था क्या, अगर किसी असेसी ने प्रीसीडिंग टैक्स पीरियड का जीएसटी थ्री बी फाइल नहीं किया, अगर उसने क्वार्टरली क्यूआरएमपी स्कीम ले रखा है तो प्रीसीडिंग क्वार्टर का थ्री बी फाइल नहीं किया, तो करंट क्वार्टर का ना उसको जीएसटी वन फाइल करने देंगे, ना उसको इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी यूज करने देंगे बेटा। क्लियर? या प्रीसीडिंग मंथ उसने क्यूआरएमपी स्कीम नहीं, नहीं ले रखा है तो प्रीसीडिंग मंथ का उसने जीएसटी वन फाइल नहीं किया, या थ्री बी या सॉरी प्रीसीडिंग मंथ का उसने जीएसटी वन फाइल नहीं किया तो करंट मंथ का जीएसटी वन फाइल करने नहीं देंगे सर। प्लस अगर आपको रूल नंबर 88 सी में कोई नोटिस इश्यू हुआ है, मतलब आपके जीएसटीआर वन में सेल ज्यादा है और थ्री बी में सेल कम है बेटा, तो आपको नोटिस सर्व कर देंगे बेटा। और रूल नंबर 88 सी का सात दिन में नोटिस का या तो आपको रिप्लाई देना पड़ेगा या डिफरेंस अमाउंट ऑफ टैक्स आपको पे करना पड़ेगा। जब तक आप टैक्स पे नहीं करते या रिप्लाई नहीं करते तब तक आपका जीएसटीआर वन ब्लॉक कर दिया जाएगा, आप जीएसटीआर वन फाइल नहीं कर पाएंगे बेटा। सेम वे इस बार रूल नंबर 88 डी इंसर्ट किया था बेटा। सर उसके लिए क्या बोला है, पहले मैं आपको एक काम कर रहा हूं, रूल नंबर 88 डी पढ़ा था बच्चा मैं, ठीक है, फिर मैं यहां पे आ जाऊंगा बच्चा। तो रूल नंबर 88 डी क्या बोलता है बेटा कि सर अगर किसी असेसी ने जीएसटीआर थ्री बी फाइल करते वक्त आईटीसी ज्यादा ले लिया बेटा as compare to ITC reflected in GSTR two B बेटा, मतलब आपके जीएसटीआर टू बी में आईटीसी कम दिख रहा है और हमने आईटीसी पर पढ़ते वक्त पढ़ा है कि अगर कोई क्रेडिट आपके जीएसटीआर टू बी में नहीं आ रही है तो आप क्रेडिट नहीं ले सकते बच्चा। क्लियर? पर आपने क्या किया, होशियारी लगाई बेटा, आपके जीएसटीआर टू बी में आईटीसी कम आ रहा था पर आपने थ्री बी फाइल करते वक्त आईटीसी ज्यादा ले लिया बच्चा। तो ऐसे केस में डिपार्टमेंट रूल नंबर 88 डी लेके आ गया और बोल दिया क्या, ऐसे केस में सिस्टम जनरेटेड आपको एक नोटिस सर्व कर दिया जाएगा इन द प्रिस्क्राइब फॉर्म, और नोटिस सर्व करके बोल देंगे या तो सात दिन में हमें रिप्लाई दीजिए कि ये डिफरेंस क्यों है, या फिर सात दिन में जो आपने एक्सेस क्रेडिट लिया है वो आप गवर्नमेंट को पे करो अलोंग विद द इंटरेस्ट। अगर आपने सात दिन में ना रिप्लाई किया ना आपने पे किया तो ऐसे केस में डिपार्टमेंट आपको शो कॉज नोटिस सर्व कर देगा अंडर सेक्शन नंबर 73 और 74। हाँ, आपने रिप्लाई सबमिट किया और रिप्लाई अगर डिपार्टमेंट को एक्सेप्टेबल है तो नोटिस विड्रॉ कर देंगे, पर अगर आपने रिप्लाई सबमिट किया सात दिन के अंदर पर रिप्लाई डिपार्टमेंट को एक्सेप्टेबल नहीं है तो अगेन वो शो कॉज नोटिस सर्व कर देंगे अंडर सेक्शन नंबर 73 और 74 बेटा आपको। हाँ है ना भाई, क्लियर? तो सर ध्यान देना, अगर ऐसे केस में नोटिस सर्व होता है तो सात दिन में या तो आपको रिप्लाई देना है उस नोटिस का, या सात दिन में आपको difference amount of tax pay करना है। कुछ भी नहीं किया तो सर जब तक आप, जब तक आप रिप्लाई नहीं देते हो या जब तक आप ये difference amount of ITC government को पे नहीं करते हो तब तक आपका जीएसटीआर वन ब्लॉक कर दिया जाएगा। ना आप जीएसटीआर वन फाइल कर पाएंगे, ना आप इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी यूज करके इनवॉइसेस फर्निश कर पाएंगे बेटा। क्लियर? डन। सेम वे हमने ऑलरेडी पढ़ा बेटा कि अगर आपका रजिस्ट्रेशन हो गया पर बैंक अकाउंट डिटेल आपने फर्निश नहीं करी थी तो जब तक आप बैंक अकाउंट डिटेल फर्निश नहीं करते हो तब तक आप जीएसटीआर वन फाइल नहीं कर पाएंगे, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी यूज नहीं कर पाएंगे, जो हमने ऊपर भी पढ़ा था बेटा। आइए बच्चे, सर अब कुछ सर्कुलर जो मैंने बुक के एंड में दे रखे थे बच्चा आपको, वो सर्कुलर की बात भी कर लेते हैं बच्चों। सरकार ध्यान देना बच्चा, सर खत्म, अब केवल ये तीन सर्कुलर बचे बेटा, सुनना बच्चे ध्यान से। सबसे पहली बात सर, अगर किसी होल्डिंग कंपनी ने अपनी सब्सिडरी कंपनी में कोई शेयर होल्ड करके तो इसका मतलब सप्लाई है क्या? क्या जीएसटी लग जाएगा बच्चा? अरे भाई securities are neither supply of goods nor supply of service. Holding company ने सब्सिडरी कंपनी के शेयर्स परचेज किए, शेयर्स होल्ड किए, इट डजंट मीन कि कुछ सप्लाई हुआ है सर, इस पे कोई जीएसटी नहीं लगेगा। हाँ, होल्डिंग कंपनी सब्सिडरी कंपनी को कोई गुड्स या सर्विस बेचती या सब्सिडरी कंपनी होल्डिंग कंपनी को कोई गुड्स या सर्विस बेचता तो बात अलग होती बच्चा। केवल सिक्योरिटीज होल्ड करना इज नॉट अ सप्लाई बेटा। क्लियर? डन। सेकंड सर, इसमें दो पॉइंट है बेटा। फर्स्ट पॉइंट, मान लो कोई डायरेक्टर बेटा, कोई कंपनी या बॉडी कॉर्पोरेट का कोई डायरेक्टर बेटा, उसने in the capacity of director कोई सर्विसेज दी कंपनी को या बॉडी कॉर्पोरेट को बेटा, तो in the capacity of director अगर आपने कोई सर्विस दी है, <clears throat> क्लियर, तो उस पर टैक्स लगता है और वो भी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगता है, ऐसा हमने पढ़ा हुआ बेटा। पर मान लो किसी कंपनी का मैं डायरेक्टर हूं बेटा, अब कंपनी को कोई ऑफिस चाहिए रेंट पे, मेरे पास ऑफिस था तो मैंने ऑफिस रेंट पे दिया कंपनी को और कंपनी ने मुझे रेंट पे किया, तो is it the service? Sorry, is it the service which is provided by the director in the capacity of director? No. तो सर अगर डायरेक्टर ने कोई भी सर्विस अपनी पर्सनल कैपेसिटी में, अपनी प्राइवेट कैपेसिटी में कोई सर्विस दी कंपनी को, तो वो in the capacity of director नहीं है, वहां जीएसटी अगर लगता भी होगा तो लगेगा सर, पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म नहीं लगेगा बेटा। In the capacity of director जो सर्विस दी है उसी पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगता है बेटा, ठीक है, डन। सेकंड सर, अगर मान लो कहीं मूवी देखने गए बेटा आप, वैसे बहुत टाइम हो गया होगा आपको मूवी देखे बेटा, पर अगर आप गए मूवी देखने बेटा किसी के साथ या अकेले, एज द केस में भी बच्चा <laughs> तो सर ऐसे केस में सर थिएटर्स में क्या होता है बेटा, आप देखना सर काउंटर्स लगे होते हैं खाने के भी बेटा, मतलब जहाँ पे समोसा मिलता है, पॉपकॉर्न्स मिलते हैं बेटा। तो क्वेश्चन आया क्या, क्या वो रेस्टोरेंट सर्विस है? आंसर इज यस। जरूरी नहीं कि रेस्टोरेंट के लिए प्रॉपर रेस्टोरेंट हो बेटा, अगर कोई भी ईटिंग जॉइंट है जहाँ पे फूड सर्व हो रहा है, खाना पका के सर्व कर रहे बेटा, क्लियर, तो सर ऐसे केस में खाना पका के दे रहे बेटा आपको, वो पॉपकॉर्न बना के दे रहे बेटा, सर आपको समोसा दे रहे हैं, हाँ ना भाई, तो वो रेस्टोरेंट सर्विस के स्कोप में आएगा और वहां पर रेस्टोरेंट के प्रोविजन लगेंगे बेटा। सेकंड बात, अगर मान लो आपने मूवी का टिकट बुक कराया बेटा, पर मूवी के टिकट के साथ में पॉपकॉर्न फ्री थे बेटा, मतलब सर एक कॉम्बो बना दिया उन्होंने बेटा, मूवी का टिकट अलॉन्ग विद पॉपकॉर्न या समोसा वगैरह जो भी बेटा, तो ऐसे केस में it is a composite supply जिसमें प्रिंसिपल एलिमेंट क्या है, एग्जीबिशन ऑफ मूवी, और एग्जीबिशन ऑफ मूवी के प्रोविजन ही लगेंगे पूरे अमाउंट में बेटा जो आपने चार्ज किया बेटा। क्लियर? डन। आओ बच्चों, सर एडवर्टाइजिंग सेक्टर बेटा, एडवर्टाइजिंग सेक्टर के लिए एक circular, last circular of amendments बच्चा, भारत माता की जय होने वाली है, दिल थाम के सुनेगा बेटा। मान लो मैं एक एडवर्टाइजिंग कंपनी बेटा, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड ने कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च किया, उसके लिए मैं एक एडवर्टाइजिंग कंपनी बेटा, मेरे को बोला मुंबई मरीन ड्राइव्स, वहां पे मेरे होर्डिंग लगने चाहिए, जहां मेरा प्रोडक्ट डिस्प्ले होना चाहिए, मार्केटिंग होनी चाहिए शानदार वाली। क्लियर? मैंने कहा ठीक है करवा देंगे साहब, ये कितना रुपए लोगे? मैंने कहा फाइव लाख रुपए लूंगा। बोला डन। अब मैं हूं एक एडवर्टाइजिंग कंपनी बच्चा, ठीक है। अब सर मैंने क्या किया बेटा, मरीन ड्राइव पे देखा किसके पास लोकेशन है, होर्डिंग मेरे तो है नहीं बेटा वहां पे। वहां पे एक होटल वाला था जिसका एक लोन था, ग्राउंड था बेटा, वहां पे उसका स्पेस था जहां पे वो होर्डिंग लगा सकता, लगाया हुआ उसने बेटा। मैंने उस होटल से बात करी बेटा, होटल एक एग्जांपल है बेटा, केवल होर्डिंग वाला बेटा, जिसका क्या था बेटा, होर्डिंग था बेटा, हाँ है ना बेटा। मैंने होर्डिंग वाले से बात करी कि भाई यहां पे हमारा एडवर्टाइजमेंट हैंग करना है, मेरे को ये स्पेस दो महीने के लिए किराए पे दे दे तू। उसने बोला okay done. Clear? Sir advertisement company ने, एडवर्टाइजमेंट कंपनी ने होर्डिंग वाले से होर्डिंग का एरिया रेंट पे ले लिया। इसको बोलते क्या, sale of space for advertisement service. तो सर एक तरह से होर्डिंग वाले ने क्या किया बेटा, सेल ऑफ स्पेस किया है, है ना, sale of space on hoarding. Clear? तो sir since hoardings are immovable property बेटा, होर्डिंग्स आर इमूवेबल प्रॉपर्टी क्योंकि वो परमानेंटली अर्थ से सर अटैच किए होते हैं बच्चे, फिट किए होते हैं बेटा, हाँ ना। आपने भी रोड वगैरह साइड में देखे होंगे, हाईवेज वगैरह साइड में बेटा, सिटीज के हाईवेज में बेटा, सर रोड के साइड में देखे होंगे कई सारे होर्डिंग लगे होते हैं जहाँ पे एडवर्टाइजमेंट होते हैं बच्चा। वो होर्डिंग मान लो मेरा है बेटा, मैंने एडवर्टाइजमेंट कंपनी को बोला कि सर दो महीने के लिए मैं आपसे लूंगा कितना, चार लाख रुपए बेटा, फोर लाख। उसने बोला डन। क्लियर? तो सर ध्यान देना बच्चों, होर्डिंग वाले ने क्या किया है, इमूवेबल प्रॉपर्टी रिलेटेड सर्विस दी बेटा, क्योंकि that is sale of space for advertisement. अब होर्डिंग वाले ने एडवर्टाइजमेंट कंपनी को अपना होर्डिंग स्पेस लीज पे दे दिया, रेंट पे दे दिया बच्चे, हाँ है ना भाई, क्लियर। अब वो एड किसी का भी लगा, हमें क्या करना बेटा, तो that is a service in relation to immovable property. और services in relation to immovable property के केस में सेक्शन नंबर ट्वेल्व सबसेक्शन थ्री लगता है प्लेस ऑफ सप्लाई का, जहां वो प्रॉपर्टी लोकेटेड है, that is the place of supply. तो होर्डिंग वाला जब बिल लिखेगा किसको, एडवर्टाइजमेंट कंपनी को, तो ऐसे केस में सेक्शन नंबर ट्वेल्व सबसेक्शन थ्री का वो प्लेस ऑफ सप्लाई के अकॉर्डिंग प्लेस ऑफ सप्लाई लगाएगा जहां वो होर्डिंग लोकेटेड है, that is the place of supply बच्चा। क्लियर? तो सर अकॉर्डिंगली टैक्स लगेगा बच्चा। मान लो होर्डिंग वाला खुद मुंबई महाराष्ट्र का था बच्चा, और होर्डिंग भी क्या लगा है, मुंबई महाराष्ट्र, तो सर जहां होर्डिंग है that is the place of supply, supplier भी मुंबई महाराष्ट्र, प्लेस ऑफ सप्लाई भी महाराष्ट्र, जहां होर्डिंग है बेटा। तो सर ये इंट्रा स्टेट सप्लाई होगा, सीजीएसटी और एसजीएसटी का बिल लगाएगा कौन, होर्डिंग वाला, किसको, एडवर्टाइजमेंट कंपनी को बेटा। अब भले ही एडवर्टाइजमेंट कंपनी कहा क्यों बेटा, बेंगलुरु की है, उसे कोई कंसर्न नहीं है, पर एबीसी प्राइवेट लिमिटेड को एडवर्टाइजमेंट कंपनी ने बिल किसका लिखा बेटा? क्या उसने कोई एरिया रेंट पे दिया क्या? नहीं, एडवर्टाइजमेंट कंपनी ने तो एडवर्टाइजमेंट का बिल लिखा होगा बेटा। किसको? एबीसी प्राइवेट लिमिटेड को बेटा। क्लियर? एबीसी प्राइवेट लिमिटेड ने एडवर्टाइजमेंट कंपनी को क्या बोला, तुम मेरा एड बना के लगवाओगे मुंबई मरीन ड्राइव बेटा, अब तुम होर्डिंग किससे लेते हो क्या लेते हो मुझे मतलब नहीं, मेरे को तो मेरा एड वहाँ दिखना चाहिए बच्चा। तो advertisement company is providing just advertisement services. Clear? Advertising company is just providing advertisement services to ABC Private Limited. और यहाँ पे इस सर्विस पर जो 5 लाख की सर्विस का बिल था बेटा, उस पे place of supply section number 12 subsection 2 के अकॉर्डिंग आएगा। सर यहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी वाला प्रोविजन नहीं लगेगा बच्चा। क्लियर? सर इमूवेबल प्रॉपर्टी रेंट पे नहीं ली बेटा, पर यहाँ पर होर्डिंग वाले ने इमूवेबल प्रॉपर्टी एक तरह से होर्डिंग रेंट पे दिया है, लीज पे दिया है, सेल ऑफ स्पेस दिया है एडवर्टाइजमेंट के लिए बेटा। हाँ है ना भाई? क्लियर? डन। इसी के साथ भारत माता की जय। तो यहाँ पर एडवर्टाइजिंग कंपनी जब बिल लिखेगी तो सेक्शन नंबर 12 सबसेक्शन 2 मतलब एबीसी प्राइवेट लिमिटेड अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो उसका location is the place of supply, और एबीसी प्राइवेट लिमिटेड अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है तो उसका एड्रेस ऑन रिकॉर्ड होगा, that is the place of supply. और अगर उसका एड्रेस ऑन रिकॉर्ड भी नहीं है तो सप्लायर खुद का लोकेशन मतलब एडवर्टाइजमेंट कंपनी का लोकेशन ही प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगा बच्चा। ठीक है सर, अगर एबीसी प्राइवेट लिमिटेड जीएसटी में रजिस्टर्ड है, बात ही खत्म बच्चा, उसका location is the place of supply. अब एडवर्टाइजमेंट कंपनी मान लो बेंगलुरु की है बेटा, कल, कर्नाटका की बेटा, और एबीसी प्राइवेट लिमिटेड कहाँ का है? राजस्थान का बेटा, तो Rajasthan will be the place of supply. अब ये कर्नाटका का है बेटा एडवर्टाइजमेंट कंपनी बेटा, और राजस्थान का कौन है? क्लाइंट, तो place of supply Rajasthan, supplier कहाँ का? Karnataka, place of supply Rajasthan, interstate supply होगा आईजीएसटी लग जाएगा। क्लियर? जस्ट एक एग्जांपल दिया मैंने आपको बेटा। इसी के साथ भारत माता की जय। ये केस नंबर 1 जो था बेटा इसका, वो एडवर्टाइजमेंट कंपनी वाला था बेटा, और केस नंबर 2 जो था बेटा वो था क्या, ये sale of space on hoarding वाला बेटा। क्लियर? इन दोनों के लिए प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ डिफाइन क्या हुआ है केस नंबर 1 और केस नंबर 2 में। इसी के साथ भारत माता की जय। ये सारे अमेंडमेंट भी खत्म होते हैं। अब सर ये मैंने अमेंडमेंट का आपको कोशिश किया एक रिवीजन लेक्चर दे दूं मैं, सो दैट एग्जाम से पहले आपने इन वीडियो को देख लिया तो सर आपके रिवीजन बहुत फास्ट हो जाएगा सारे अमेंडमेंट का, इससे आपको हेल्प मिलेगी एग्जाम में, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, और एंड मोमेंट तक हम आपके साथ हैं। डोंट वरी सर, अपना बस कॉन्फिडेंस मेंटेन रखिए, माहौल जबरदस्त शानदार बनाइए एंड अच्छे से पढ़ाई करिए, क्योंकि क्या लिखा है पे देखो, चलो अपनी तकदीर को एक नया मोड़ देते हैं, चलो अपनी तकदीर को एक नया मोड़ देते हैं, जी तोड़ मेहनत से मंजिल की कठिनाई को तोड़ देते हैं, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। लगा दो अपना पूरा दम। All the best guys, love you lot. दुआओं में याद रखना, बस मस्त होके पढ़ाई करना, खुश होके पढ़ाई करना, एंड सर माहौल बन जाए तो सरकार आपके एग्जाम जब खत्म हो जाए तब यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आके माहौल जरूर लिख देना बेटा। ऑल द बेस्ट भाई भाई, एंड अपने सारे दोस्तों को ये वीडियो शेयर जरूर करना, क्योंकि ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स पर्पज के लिए बच्चा। Okay, clear, done, all the best, मस्त होके बढ़िया, खुश होके बढ़िया बेटा, बाय बाय।